सो हेलो एवरीवन और हमने अभी तक पहले फाइव क्वेश्चन डोमिनो पाइलिंग तक कर लिए हैं जो मैंने फर्स्ट वीडियो बनाई थी 800 रेटिंग। आगे बढ़ते हैं, अगले फाइव क्वेश्चन करते हैं। डोमिनो के बाद आता है बिट प्लस प्लस, ये bit plus plus question. Hope तुम पढ़ भी रहे होगे साथ में। और किसी ने मुझसे पूछा था कि सबमिट कैसे करते हैं, तो यहाँ पे अगर तुमने सेटअप कर रखा है अपना वी एस कोड वगैरह पे, अगर करने की ज़रूरत पड़ेगी मैं आगे कर दूंगा, अभी छोटी प्रॉब्लम्स हैं तो अभी हम ऐसे ही चला रहे काम कि आ, नहीं तो तुम यहाँ करो, सबमिट पे जाओ और यहाँ पे अपना कोड लिख दो। अब जैसे हमारी सी प्लस प्लस लैंग्वेज है तो ये है, किसी को पाइथन में लिखना है पाइथन में भी कर देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ से क्या करना, तुम कोड यहाँ पे लिखना, हेयर कस्टम टेस्ट पे, मतलब जैसे यहाँ सबमिट दिख रहा है, यहाँ कस्टम टेस्ट है तो इसको अलग से खोल के रख देना और यहाँ पे ट्राई करना कोड, उसके बाद इनपुट देना यहाँ पे, फिर आउटपुट चेक करना, रन करके आउटपुट सही आ रहा है, ठीक आएगा तभी इसको सबमिट करना। ऐसा मत सोचना क्योंकि यहाँ पे कुछ कंपाइल करने का तो है नहीं। तो जैसे ही तुम यहाँ पे सबमिट करोगे और यहाँ सबमिट पे क्लिक करोगे तो ऑटोमेटिकली होगा। तो कोशिश करना कि रन हो जाए पहले, ठीक है, वरना एरर्स आते हैं। तो हम कहाँ पे थे, ये सब मैंने सबमिट कर लिया है। क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, बिट प्लस प्लस की हमारे पास अ, दो ऑपरेशन है। जैसे यहाँ पे पहले तो नंबर ऑफ टेस्ट केस दे रखा है कि दो टेस्ट केस होंगे, तो एक टेस्ट केस ये रहा और दूसरा ये रहा। कंडीशन क्या है, या तो प्लस प्लस होगा या माइनस माइनस होगा, ठीक है। एक्स जो है एक वैल्यू है, तो अब तुम बताओ यहाँ पे प्लस प्लस एक्स हो रहा है, यानी हमारी एक्स की वैल्यू क्या होगी, बढ़ेगी, है ना। तो एक बढ़ गई, वन इंक्रीज हो गई। ऐसे मत सोचना ये वन था तो इस वन का आगे टू हो जाएगा, नहीं, ये टेस्ट केस है, मतलब कितने नंबर ऑफ हमारे इनपुट मिलेंगे। तो ये इनपुट है that is plus plus x, और प्लस प्लस मतलब इंक्रीमेंट होगा, तो वन से इंक्रीमेंट होगा। अब यहाँ पे हमारे पास टू इनपुट है, यानी ये दोनों, तो एक बार इंक्रीमेंट होगा और फिर डिक्रीमेंट होगा, तो अल्टीमेटली ज़ीरो आंसर आ जाएगा। तो हमें पता कैसे चलेगा कि आ, हमारा आंसर क्या आने वाला है। तो बड़ी लॉजिकल सी चीज़ है इसमें। स्टेटस पे जाएंगे, यहाँ पे बिट प्लस प्लस का मैंने ये सॉल्व करा था। हम्म, तो यहाँ पे हमने क्या करा, first of all bits S T D S T D C plus plus dot H लगा दी। मेन के अंदर हमने टेस्ट केस ले लिया टी और काउंट को रख दिया ज़ीरो, जो काउंट इंक्रीमेंट होगा वही हमारा आंसर होगा, ठीक है। सी आउट काउंट करा है हमने। तो जब तक टेस्ट केस चल रहा है, तो जैसे अगर वन होगा तो एक ही बार चलेगा, टू लिखा होगा तो दो बार चलेगा। हमने एक स्ट्रिंग ले ली एस, जो इनपुट हो रही है उसको हमने सी इन करवा लिया। अगर एस का फर्स्ट प्लेस पे प्लस है तो हम काउंट को इंक्रीज कर देंगे, नहीं तो काउंट को डिक्रीज कर देंगे। अच्छा, ये चीज़ पता लगाने में बड़ा टाइम लगा था मेरे को, मतलब बड़ा नहीं, ज़्यादा टाइम नहीं लगा था कंपैरेटिवली। मैं सोच रहा था कि ऐसा होगा कि अगर यहाँ पे पहली वैल्यू, जैसे यहाँ पे फर्स्ट पोजीशन पे प्लस दिख रहा है तो हमारा आंसर वन हो जा रहा है। अगर फर्स्ट पोजीशन पे प्लस नहीं दिख रहा है, है ना, माइनस दिख रहा है, तो हमारा आंसर क्या हो रहा है, घट जा रहा है। मगर यहाँ पे फिर मेरे से क्या हो रहा था, माइनस टू आंसर आ जा रहा था, क्योंकि ऊपर वाला भी वो देखो एक्स जो है वो प्लस तो है नहीं, तो वो डिक्रीमेंट कर दे रहा था, फिर वो डिक्रीमेंट कर दे रहा था। ठीक है, थोड़े थोड़ा देर बाद मेरे को समझ में आया कि जो बीच की वैल्यू है वो हमेशा डिटरमाइन करेगी कि प्लस है या माइनस है। ये देखो बीच में जो छोटा सा प्लस आ रहा है ये बता रहा है कि कंफर्म जो है वो इंक्रीमेंट हो रहा है। और यहाँ बीच की वैल्यू देखो, यानी इंडेक्स वन देखो, इंडेक्स जीरो है हमारा एक्स, इंडेक्स वन है हमारा प्लस, तो यानी इसका मतलब बता रहे हैं इंक्रीमेंट हो रहा है। नीचे वाला देखो माइनस है बीच की वैल्यू, यानी बता रहे डिक्रीमेंट हो रहा है, यानी बीच की value that is first index है ना, तो हमने उसको कंसीडर करा। अगर फर्स्ट इंडेक्स प्लस हुआ तभी काउंट प्लस प्लस करेंगे, मतलब काउंट का इंक्रीमेंट करेंगे, नहीं तो काउंट को डिक्रीमेंट कर देंगे। बात समझ में आती है? ठीक है, ऐसे केस में भी देखो बीच में हमेशा प्लस आएगा, तो सारे केसेस सॉल्व हो रहे हैं इससे, है ना। तो तुम क्या करोगे, जैसे यहाँ ट्राई करोगे, ये जैसे यहाँ पे आ, मैंने ट्राई करके देखा राइट करके, उसके बाद मैंने यहाँ वन डाल के प्लस प्लस एक्स, ये थी हमारी पहली कंडीशन, इसको रन करके देखा, अब रनिंग आ रहा है लिखा हुआ, अभी एरर आ गया क्योंकि हमने पाइथन का आ, वो कर रखा है लैंग्वेज। तो यहाँ लैंग्वेज का ध्यान देना कि इससे पहले मैं पाइथन में भी ट्राई कर रहा था, ठीक है, अलग लैंग्वेज, जो भी लैंग्वेज में तुम्हें सूटेबल लगे कोशिश करना सबका सिंटेक्स पता हो तो ठीक है, वन आंसर आ रहा है। तो यही था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर, ठीक है, bits plus bit plus plus. Second आता है Beautiful Matrix. Beautiful Matrix में क्या कह रहा है कि हम हमें एक फाइव बाई फाइव की मैट्रिक्स दे रखी है, ये मैंने बना के देखा था, एक बार नोटबुक पे बना के देखो, फाइव बाई फाइव की मैट्रिक्स असल में इनपुट में ही दे रखा है ये, ठीक है, उसमें से एक जगह पे वन है और हमें लाना कहाँ पे है, सेंटर ऑफ द मैट्रिक्स में। ये है हमारा centre of the matrix. Agree करते हो इस बात से कि थ्री कॉमा थ्री जो होगा वो फाइव बाई फाइव मैट्रिक्स का सेंटर होगा, यानी इनपुट पच्चीस है, ये पच्चीस इनपुट है। तो मैंने सोचा कि भाई ये चल क्या रहा है, मतलब हम इतने सारे इनपुट लेंगे कैसे, या स्ट्रिंग भी होगी तो पता कैसे चलेगा। तो थोड़ा लॉजिक लगाओ कि हमें अभी कहाँ पे है ये, ये सेकेंड रो में है और one two three four five fifth column में है, ठीक है। अच्छा, अगर तुमने क्वेश्चन नहीं पढ़ा है तो एक बार पढ़ लो प्लीज़, क्योंकि ऐसा है कि जिसने कर जिसने अटेम्प्ट करने की कोशिश की है वो आएगा यहाँ पे तब उसको क्लियर होगा हाँ क्वेश्चन की क्या स्टेटमेंट है, वरना मैं you are you have got a five cross five matrix ऐसे पढ़ूंगा तो फिर सेंस नहीं रह जाएगा बात, है ना।
तुम खुद से इंटरप्रेट कुछ और करोगे, फिर तुम कनेक्ट कर पाओगे, तब और मज़ा आता है है ना? चीज़, चीज़ें सीखने को और मिलती हैं। तो हमें ये है कि हमें 25 इनपुट करने का मौका मिला है और हमें कैसे भी करके वन को सेंटर में लाना है। तो हमें बताने कितने स्टेप लगेंगे। स्टेप स्टेप कितने लगेंगे मतलब एक तरीका ये है कि तुम ये देखो ज़्यादा फैंसी भाषा में लिखा है कि रोज़ को स्वैप कर सकते हो। जैसे ये दोनों ये दोनों रोज़ है, वन और ज़ीरो नीचे वाली ना, वन और ज़ीरो रोज़ को स्वैप कर सकते हो या कॉलम को स्वैप कर सकते हो। तो बताओ कि अगर मेरे को सेंटर पोजीशन पे लाना है, यानी थ्री कॉमा थ्री पे लाना है, तो मुझे इस वन को कितनी बार स्वैप करना पड़ेगा? एक यहाँ कर लो, ठीक है, दूसरा यहाँ कर लो, दो स्वैप हो गए, अभी वन यहाँ पे, इमेजिन कर पा रहे हो, और तीसरा स्वैप हमारा ऊपर से नीचे हो जाएगा, ठीक है, इन दोनों पोजीशंस पे। इसका मतलब तीन स्टेप्स लग जाएंगे। और मैंने थोड़ा दिमाग लगाया तो पता चला कि ये जो था, इसको अगर हम कोऑर्डिनेट देखें इसका, या ऐसे देखें कि मैट्रिक्स में कहाँ पे, तो अगर ये वन टू, ये अगर वन से शुरू कर रहे हैं तो ये टू कॉमा फाइव पे है। सही कह रहा हूँ कि नहीं कह रहा हूँ? अभी इंडेक्स इंडेक्स वगैरह भूल जाओ, ठीक है, टू कॉमा फाइव पे है ये, और हमें लाना है इसको थ्री कॉमा थ्री पे। तो मैंने क्या करा, टू को माइनस कर दिया थ्री से, आंसर आया वन। मैं एब्सोल्यूट वैल्यू की बात कर रहा हूँ। टू कॉमा फाइव, इमेजिन करो ये टू कॉमा फाइव पोजीशन है, ये थ्री कॉमा थ्री पोजीशन है। अब इन दोनों के एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट आपस में माइनस कर दो और दोनों को सम कर दो। ये मैंने थोड़ा सा लॉजिक लगाया था, मतलब ऐसे तुक्का लगाया था, ठीक है। अगर तुम आ, सोच रहे हो कि ये कैसे बात दिमाग में आ गई, तो क्योंकि बहुत सारे तरीके ढूंढने पड़ते हैं, है ना। जैसे तुम स्टार के क्वेश्चन करते थे, स्टार पैटर्न बनाना था तो हम अटेम्प्ट करते थे कि आई जे की वैल्यू कहाँ से क्या करें। तो वैसे ही यहाँ पे हमने देखा कि टू कॉमा फाइव है, ये थ्री कॉमा थ्री से कितना दूर है, टू में थ्री माइनस टू होता है वन और फाइव माइनस थ्री होता है टू, वन प्लस टू होता है थ्री। ये बात तो सही हो रही है, है ना। यानी हमारा जो एक्स और वाई का इंडिविजुअल डिफरेंस है उसका absolute value first of all negative नहीं होगा, है ना। यहाँ देखो जरा, अब तुम्हें इसको यहाँ लाना है साइड में, तो एक ही तो स्वैप बनेगा। और इसके कोऑर्डिनेट चेक करो, ये कौन सा कोऑर्डिनेट है, फर्स्ट सेकंड थर्ड रो पे है और सेकंड कॉलम है, टू कॉमा थ्री और थ्री कॉमा थ्री, सब्ट्रैक्ट करो तो जीरो प्लस वन आता है, तो वन आंसर आ गया। समझ में आ रहा है बात, ठीक है। तो इसी का हमने क्या करा, कोड करने की कोशिश की, जो कि टफ पार्ट है, क्योंकि अभी तो हमने लॉजिक बिल्ड करा है, है ना। कोड करने का ऐसे तुरंत नहीं आ जाता दिमाग में, ठीक है। तो हमने क्या करा, फर्स्ट ऑफ ऑल वही सी प्लस प्लस में खेला, हाँ बेसिक लगा के। उसके बाद मैंने देखा कि पांच इनपुट हैं। अच्छा इंटरेस्टिंग बात देखो, मेरे को पता लगाना है कि वन की पोजीशन कहाँ पे है, ये पता लगाना है। तो हमने क्या करा, आई और जे का लूप चलाया, ठीक है। यानी पहले जैसे I one से लेके फाइव तक चलेगा, यानी अभी हम कहाँ पे हैं, पहले रो पे हैं और पहले रो पे हर एक कॉलम को फिल कर रहे हैं। जे जो है वन से लेके फाइव, यानी हर कॉलम पे जीरो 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 आ रहा है। शुरू में यही है ना, सब में जीरो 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 आ रहा है, फिर जीरो जीरो ऐसे करके, और पता लगा रहे हैं कि हर, हर एक कैरेक्टर को इनपुट ले रहे हैं। ध्यान देना, यहाँ कैरेक्टर को इनपुट लिया है, फिर पता लगा रहे हैं कि क्या वो वन है, क्या वो कैरेक्टर वन एग्जैक्टली वन नहीं है, ये मैंने स्ट्रिंग फॉर्म में लिया है, है ना, कोट्स लगा के। ठीक है भाई, पता लगा दिया। अगर वो वन निकला, यानी अब हमें पता है कि वन निकलेगा तो ये जे की वैल्यू कुछ ना कुछ होगी, आई की वैल्यू कुछ ना कुछ हो रखी होगी, हम वो क्या करेंगे, आउटपुट कर देंगे, absolute value of I minus three plus absolute value of J minus three. तुम थ्री से माइनस करो या थ्री से उसको, उसको थ्री से माइनस करो या, या थ्री में उसको माइनस करो, एब्सोल्यूट वैल्यू हमेशा पॉजिटिव रिजल्ट देती है। तो वही अगर तुम देखोगे टू कॉमा फाइव पे था तो यहाँ से वन आ जाएगा, टू माइनस थ्री वन, और यहाँ से five minus three two, one plus two that is three, three output आ जाएगा। अच्छी बात क्या हुई इस क्वेश्चन की, ज़रूरी नहीं है कि हम सारे इनपुट लेंगे, है ना, हम सिर्फ इनपुट में क्या ले रहे हैं, जहाँ तक वन ना आए, जैसे ही पता चल गया वन आएगा वो हम थ्री कॉमा थ्री पे कैसे आएगा वो हम खुद निकाल दें। था ना अच्छा क्वेश्चन ये, अब समझ में आया हो तुम्हें, बहुत बेसिक है ये, ठीक है, कॉम्प्लेक्स कोड भी हो सकता था इसका, बेसिक बनाया। ठीक, Beautiful Matrix हो गया। नेक्स्ट पे आते हैं, वेयर it is, हाँ first second third, Petya and strings देख लेते हैं। हाँ, लेक्सोग्राफिकली क्या होता है, पहले क्वेश्चन पढ़ लो फिर बता दो। लेक्सोग्राफिकली मतलब जैसे डिक्शनरी में चलता है, मैं अगर एप्पल ढूंढने के लिए बोलूँगा तो तुम डिक्शनरी में जेड तक नहीं जाओगे, ए पे ही रहोगे। उसके बाद पी ढूंढने के लिए तुम ए बी सी डी वो जो है स्किप कर दोगे सेकंड वर्ड का। तो लेक्सोग्राफिकली समझ में आया कि मतलब डिक्शनरी वाइज। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हमें, क्योंकि मैं भूल गया हूँ क्वेश्चन, ये मैंने कब करा था, Petya वाला क्वेश्चन करा था पंद्रह को, आज सत्रह है, है ना, तो थोड़ा रिफ्रेश होने दो। यहाँ पे लिखा है कि Strings लेंथ रेंज फ्रॉम इतना, ठीक है, स्ट्रिंग की लेंथ सौ तक जा सकती है, प्रिंट वन करो और ज़ीरो करो, ठीक है। हम्म, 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 अब याद आ गई मेरे को। इसमें क्या था कि हमारे पास दो स्ट्रिंग दे रखी हैं, जो स्ट्रिंग बड़ी होगी, जैसे अभी हमारी पहली वाली और दूसरी वाली सेम है, कैपिटल ए को भूल जाओ, मतलब वो कैपिटल ए को इग्नोर कर देना है, स्मॉल ए ही मानना है, तो ज़ीरो है यानी दोनों एग्जैक्टली सेम है Strings. अब यहाँ देखो तुम ए बी एस, ये भी ए बी जेड है, एस बड़ा है या जेड, क्योंकि ए बी तो सेम है डिक्शनरी में, एस पहले आएगा या जेड पहले आएगा, जेड पहले आएगा, यानी जेड बड़ा निकला, यानी नीचे वाला अगर जब भी बड़ा होगा ऊपर वाले से, कि ऐसे बोल दो फर्स्ट वैल्यू अगर छोटी निकली सेकंड वैल्यू से तो हमारा आउटपुट माइनस वन कर दो। क्वेश्चन यही तो कह रहा है, if the first string is less than the second one print minus one. अगर उल्टा केस देखते हैं, देखो सब कुछ एग्जैक्टली सेम है, कंफ्यूज मत होना, ये कैपिटल स्मॉल में। लास्ट में देखो जी आर है फिर एफ आर, जी बड़ा है एफ बड़ा है, A B C D E F G E F G, यानी जी बड़ा है, एफ पहले आता है जी बाद में आता है, यानी हमारी फर्स्ट स्ट्रिंग जो है क्या, first string second string is less than first one, यानी फर्स्ट स्ट्रिंग हमारी बड़ी निकली सेकंड से, तो वन आंसर आ गया। सर मेरा क्वेश्चन क्या था, ठीक है, ये डिक्शनरी ऑर्डर कहते हैं इसको, कोई चेक कर लेना, दिक्कत की बात नहीं है। अब इसमें क्या है, पैटी एंड Strings पे जाते हैं। सर मैं मैं कैसे वो कर रहा हूँ, इनको सबमिट कर रहा हूँ, ठीक है। और वीडियो लंबी हो जाती है क्योंकि मैं ये सब लिख लिख के तुम्हें बताता, तो अभी समझा रहा हूँ तो सही रहेगा, कम टाइम में ज़्यादा क्वेश्चन हो रहे हैं। Strings ले ली, ये भी दो स्ट्रिंग क्वेश्चन में दे रखी है ना, उन दोनों को हमने इनपुट करवा लिया, कोई बड़ी बात है नहीं। हाँ, अब यहाँ देखो हमें int i zero i smaller than string का साइज, अब दोनों स्ट्रिंग जो है वो हम मान के चल रहे हैं कि बराबर है, ठीक है, क्वेश्चन में मेंशन है ये ए डॉट साइज जो है वो हम ले लेंगे, किसी भी एक स्ट्रिंग का साइज ले लो और पूरी लेंथ तक चलाना है। हमें क्या करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल हमने क्या करा, हर एक एलिमेंट को टू लोअर कर दिया, यानी हमने उसको लोअर केस कर दिया, इरिस्पेक्टिव कि वो लोअर है या नहीं, यानी अगर स्मॉल ए है तो स्मॉल ही रह जाएगा, कैपिटल ए है तो स्मॉल हो जाएगा, जिससे कि हमें कंक्लूड करने में दिक्कत ना हो। अब चेक करो, देखो हम पहले क्या कर रहे हैं, बड़ी अच्छी चीज़ कर रहे हैं कि जैसे जैसे इनपुट जा रहा है ना, इनपुट जाने का देखो पूरी स्ट्रिंग एक साथ नहीं ले रहे हैं, ये स्ट्रिंग को वर्ड बाय वर्ड ले रहे हैं। तो मैं यानी जैसे अगर ऊपर एप्पल लिखा है, नीचे भी एप्पल लिखा है, तो पहले ए आई जो है वो ए को कंसीडर करेगा, बी आई भी ए को ही कंसीडर करेगा, एप्पल नीचे वाले एप्पल का ए पहला कैरेक्टर, ठीक है। उसके बाद उन दोनों को कंपेयर करेगा, क्योंकि लेक्सोग्राफिकली हम मतलब तुम हमेशा लेफ्ट से शुरू कर रहे हो है ना, एप्पल में लेफ्ट पे क्या आता है, ए आता है, वहाँ से शुरू कर रहे हो। डिक्शनरी में अगर पहला हम फर्स्ट से शुरू कर रहे हैं, यानी लेफ्ट से शुरू कर रहे हैं, पहला ही बड़ा निकला तो पहला ही छोटा निकला बड़ा निकला तो पूरा कंक्लूड हो जाता है हमें। अब ए से कुछ वर्ड है और जेड से कुछ वर्ड है, तो तुम डेफिनेटली जेड को बड़ा बोलोगे ना। तो ये चीज़ है कि ए आई अगर छोटा निकला बी आई बी आई से, यानी सेकंड टर्म बड़ी निकली, तो माइनस वन आ जाएगा, है ना। ए और जेड को कंपेयर करोगे तो माइनस वन आउटपुट आ जाएगा। एल्स if ए आई अगर बड़ा निकला, मान लो जेड पहली स्ट्रिंग में जेड हो पहला वर्ड, दूसरी स्ट्रिंग में ए हो पहला वर्ड, तो रिटर्न कर दो वन।
ठीक है, इससे क्या होगा, हमें पूरी स्ट्रिंग को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हम भले ही देखने जा रहे हैं, मान लो देखना पड़ गया, क्योंकि पहले केस में क्या है, दोनों में ए ए है, ये टू लोअर क्या करेगा, इसको भी छोटा ये कर देगा और पता चलेगा कि ये दोनों कोई कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही और फाइनली सी आउट हो जाएगा हमारा ज़ीरो। ठीक है, तो अगर इस लूप में से कुछ नहीं रिटर्न हो पाया, तभी तो मैंने लास्ट में लिखा है रिटर्न ज़ीरो, क्योंकि एक बार रिटर्न हो गया तो अगर इसको हटा देंगे ना तो ये सब कुछ चेक करेगा, हमें ऐसा नहीं करना है, जैसी हो जाए ब्रेक कर देना है। ठीक है, बात समझ में आई। चलो आगे बढ़ते हैं, हमारा ये क्वेश्चन भी हो गया Petya and Strings. फिर आते हैं हेल्पफुल Maths पे। हेल्पफुल Maths देखो, क्वेश्चन हमें सिखाने की कोशिश करता है। हाँ, तो जेनिया जो है वो काउंटिंग में थोड़ा दिक्कत करती है, वो कहती है कि मेरे को ये ऐसे करके नहीं हो पाएगा, एक काम करो मुझे सॉर्ट करके दो। मतलब मैं one plus three plus two plus one नहीं बता पाऊंगी, मगर मैं one plus one plus two plus three बता दूंगी। मतलब इंक्रीजिंग ऑर्डर अगर तुम दिखाओगे या नॉन डिक्रीजिंग ऑर्डर बोलेंगे अगर हम प्रॉपर वे में बोलें, समझ में, मतलब सॉर्टिंग वे में। जैसे ये उसको तुम्हें इस स्ट्रिंग को ऐसे बना के दिखाना है। क्या करा मैंने इसमें, थ्री को सबसे बड़े को हम सबसे राइ, राइट में ले जाएंगे, लेफ्ट से हमेशा छोटे से बड़ा शुरू करेंगे, है ना। यहाँ भी देखो थ्री का भी बीच में आ रहा है, मगर यहाँ पे हम क्या करेंगे, आउटपुट में प्रॉपरली इसको सॉर्ट कर देंगे, बीच में प्लस होना चाहिए। तो ठीक है भाई, प्रॉब्लम क्या है इसमें, प्रॉब्लम है प्लस की। पहले तो हमें हर एक एलिमेंट को प्लस से बाहर निकालना है। ठीक है, सोच के देखो, आ, तुम भले ही पाइथन में अगर तुम सोच के देखते हो, पाइथन में भी सोच लो कि पाइथन में क्या होता है, दो तीन एक दो लाइन में हो जाएगा, या हम ज्वाइन कर देंगे डायरेक्ट, है ना। आउटपुट को क्या करेंगे, पहले तो हम यहाँ से वर्ड क्या वो निकाल देंगे, इंटीजर्स निकाल देंगे और ज्वाइन कर देंगे प्लस से, तो वो तो आसान तरीका है ना। अगर आप सी प्लस प्लस से सीख रहे हैं तो हम सी प्लस प्लस में ही रहते हैं फिलहाल। क्वेश्चन समझ में आया, एक टू लिखा है तो टू ही रहने दो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो हुआ क्या था, मैंने ट्राई करके देखा ये हेल्पफुल Maths वाला क्वेश्चन, तो पाइथन में निकाल ट्राई करा क्योंकि इजी रहता है, कुछ कम लाइनों में कोड हो जाता है, है। तो मैंने दिमाग लगाया कि इनपुट ले लिया हमने, हम उसको क्या करते हैं, एक एम्प्टी स्ट्रिंग ले लेते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल, और एक लिस्ट ले लेते हैं। ये प्रॉपर वे नहीं है, मतलब इससे भी अगर तुम्हें कॉम्पैक्ट कोड लिखना है तो इससे भी कम में हो जाएगा, वो बड़ी बात नहीं है, मगर जस्ट एक ट्राई कर रहा था मैं, वो समझा देता हूँ कि लिस्ट ले ली, एम्प्टी लिस्ट और एम्प्टी स्ट्रिंग ले ली। ठीक है, कह रहे हो स्पेस तो ले रहे हो, हाँ ले तो रहे हैं। फॉर I इन एस, अब हम क्या कर रहे हैं, हर एक एलिमेंट पे जा रहे हैं एस में। अगर आई प्लस नहीं है, यानी वो कोई इंटीजर नंबर होगा, मगर हमें कोई कोई मैटर नहीं करता कि वो नंबर है क्या है, है ना, मतलब हमें बस प्लस नहीं चाहिए।
तो अपेंड कर देंगे लिस्ट में हम आई को, और फिर एल को हम सॉर्ट कर देंगे। लिस्ट को तो सॉर्ट कर ही सकते हैं, है ना। तो हमने क्या करा, स्ट्रिंग में से चीज़ें निकाल निकाल के जो प्लस नहीं थी उसको लिस्ट में जाके सॉर्ट कर दिया। अब सॉर्टिंग हो गई, अब क्या करना है, पीछे प्लस से अपेंड कर देना है उसको। हम क्या करेंगे, फॉर आई इन एल, अब लिस्ट के हर एक एलिमेंट पे जाओ, यानी वो नंबर्स लिखे होंगे, हम स्ट्रिंग में ऐड कर देंगे। ठीक है, ये पता नहीं मेरा लॉजिक है, अगर क्या पता तुम बोलो बेकार कोड है, है ना, मेरे को मालूम है, जस्ट एक इंट्यूशन था, सोचने का तरीका था। अगर हम स्ट्रिंग में प्लस कर देंगे आई को, यानी हम हर एक इंटीजर नंबर को स्ट्रिंग में प्लस कर देंगे और उसको अपेंड कर देंगे प्लस से, तो हमारा काम बन जाएगा, है ना, सही बात है। दिक्कत क्या हो गई यहाँ पे, जब ऐसे तुम करने जाओगे तो हमारे स्ट्रिंग में एस एस नाम की स्ट्रिंग में लास्ट एलिमेंट पे भी प्लस आ जाएगा। यानी तुम देख रहे हो one plus two plus three, है ना, यहाँ पे पीछे थ्री के बाद फिर से प्लस आ जाएगा, यानी आंसर प्रॉपर तो हुआ नहीं। तो इसलिए मैंने क्या करा, सिर्फ इतना ही इनपुट करवाया है। यानी तुम्हें पता है जब भी हम एसेस करते हैं लास्ट वाले को तो हमेशा रेंज कहाँ से कहाँ तक होती है, जीरो से लेके लास्ट माइनस वन तक, यानी हमें वो प्लस वाला नहीं दिखेगा। समझ में आया? मतलब मैं अगर सिर्फ एस एस को आउटपुट करवाता तो यहाँ पे one two three one plus two plus three plus आता, थ्री के बाद भी प्लस आता, मगर हमने क्या करा, उस प्लस को कंसीडर नहीं करा। Not a good way, not a better way, मगर स्टिल हमारा करने का तरीका तो है ही। फिर आते हैं हम सी प्लस प्लस पे, उसमें कोड थोड़ा बड़ा लिखा जाएगा, है ना। अब इस कोड को समझते हैं। मैंने जानबूझ के स्पेस छोड़ा है कि तुम्हें समझ में आए और बहुत सी नई चीज़ें सीखने को मिलेगी तुम्हें पर्टिकुलरली इस चीज़ में, है ना। और मैं मान के चल रहा हूँ कि तुम फॉलो कर रहे हो, मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि तुम अगर अगले, अगली वीडियो देखो, वीडियो थ्री देखो तो तुम एकदम इंडिपेंडेंटली देख रहे हो। अगर तुम इससे कुछ सीख के गए हो तो आगे जो है वो ऑटोमेटिकली मैं मानूंगा कि तुम्हें आ गया है, है ना। तो हमें bits S T D C plus plus use, using name space S T D, ये तो हमें पता ही है। हमने क्या करा, बार बार लॉन्ग ना लिखने, लॉन्ग लॉन्ग ना लिखना पड़े, क्योंकि Competetiveprogramming टाइम का खेल है, ठीक है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम कुछ इम्प्लीमेंट करें और हमें टाइम लग जाए और लिखना जो है वो प्रॉब्लम बन जाए। इसलिए कुछ लोग जो होते हैं वो ये टेक्निक लगा के चलते हैं कि एक टेम्पलेट तैयार रखते हैं, ठीक है। टेम्पलेट तैयार रखना बिल्कुल भी बुरी बात नहीं है, बल्कि तुम्हारा एक फास्ट काम करने का तरीका है और तुम्हारी वेल प्रिपेयर्डनेस को बताता है कि ये बंदा प्रिपेयर होके आ रखा है, एक कॉम्पिटिटिव कॉन्टेस्ट देने आ रखा है, ठीक है। तो ये मैटर करता है।
Type define type def long long, मतलब जब भी मैं एल एल लिखूं वो बता रहा हूँ कि मैं लॉन्ग लॉन्ग लिख रहा हूँ, ठीक है। इससे क्या होता है कि जैसे कुछ अभी तो कंस्ट्रेंट बहुत कम है, मतलब तुम्हें सौ तक स्ट्रिंग दिख रही है, मगर कभी-कभी इंट से भी ज़्यादा डिजिट्स बिट्स चले जाती हैं, तो इसलिए हम लॉन्ग लॉन्ग प्रेफर करते हैं। और टाइप डेफ वेक्टर इंट, अब तुम्हें वेक्टर इंट लिखना पड़े, फिर ये तुम देख रहे हो एंगुलर एरोज बनाना पड़े तुम्हें, और फिर कीबोर्ड में ढूंढो गलती हटाओ, इससे अच्छा वी आई लिख दो डायरेक्ट। अब ये जो है कॉन्टेस्ट से पहले करना है ये सब, है ना। या हैश डिफाइन कर दो, तुम्हें पता है बार बार मैं फॉर लूप लिखता हूँ, है ना, for int I equal to zero, ये सिंटेक्स तुम्हें पता है और तुम लिखते भी हो और स्पीड में लिखते हो बहुत, है ना। मगर क्या फ़ायदा है जब कोई आदमी इतनी सी लाइन में ही वो लिख पा रहा है। स्पीड का खेल है, टाइम का खेल है। जब तक तुम लिख रहे होगे तब तक वो रन करके देख रहा होगा उसका आउटपुट आ रहा है कि नहीं, है ना। तो फ़ायदा होता है। जैसे पुश बैक है, पुश बैक इम्प्लेस बैक के बारे में मैंने लिंक्डइन में भी बता रखा है, मैं लिंक्डइन अपना यहाँ दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, ठीक है, फॉलो करना उसको भी। मैं कुछ पॉइंट्स हैं जो वीडियो में, क्योंकि वीडियो बनाने से पहले मैं इन क्वेश्चंस को करता हूँ, है ना। देखो मैंने वर्ड कैपिटलाइज भी कर दिया है। फिलहाल हम अभी हेल्पफुल मैथ्स तक ही रहने देंगे। एक दो तीन चार पाँच नहीं आते हैं, वर्ड कैपिटलाइज पे भी आते हैं। असल में मैंने बॉय और गर्ल भी कर लिया, मैं रिफ्रेश करता हूँ तो आ, दिखा नहीं रहा है फिलहाल, कोई बात नहीं। ये हम क्या करेंगे, पाँच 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 करके कर रहा हूँ मैं। तो एक चीज़ पे जब मैं लगता हूँ, जैसे Beautiful Matrix करा तो मैं कॉपी पेन लेके बैठा था, फिर Matrix बना के देखी फाइव क्रॉस फाइव की, है ना, टाइम दिया उस पर। तो उस समय जो दिमाग में नई नई चीज़ें आती हैं उनको मैं लिंक्डइन पे लिख देता हूँ, है ना, जिससे कि तुम्हें एक डॉक्यूमेंटेशन बन जाए। फिलहाल आते हैं अपने पॉइंट पे। तो हमने हैश डिफाइन फॉर का लूप चलाया आई कॉमा ए, यानी वो आई हमने इंट ले लिया और ए तक जाएगा, ठीक है। फॉर कैपिटल एफ ओ आर लिखा है जिससे कि ढूंढने में कंफ्यूजन ना हो। और हैश डिफाइन पी बी कर दिया पुश बैक को। यही अंतर है टाइप डिफाइन और हैश डिफाइन में। टाइप डिफाइन में पीछे लिखते हैं जो भी हम अपना आ, मतलब एल आई एलियास जो भी हम डिफाइन करते हैं, एलियास मतलब अदर नेम, जैसे मेरा घर का नाम कुछ और है और आधार पे कुछ और है ना, तो वैसे ही पी बी कर दिया पुश बैक। पुश बैक को जब भी मैं डिफाइन करूँगा पी बी बोलूँगा। तो इंट मेन के अंदर मैंने एक स्ट्रिंग ली एस। क्वेश्चन याद है ना तुम्हें, कहीं कहानी में सो गए हो, ठीक है, क्वेश्चन ये था। तो हमने क्या करा, इसको एक स्ट्रिंग फॉर्म में ले लिया, स्ट्रिंग फॉर्म में ले लिया। अब मैंने एक वेक्टर बनाया, दैट इज एरे एक बनाया मैंने वी नाम से। अब फॉर का देख रहे हो, फॉर का सिंटेक्स नहीं लिखना पड़ा पूरा, कितनी जल्दी हो गया। आई यानी आई नाम का एक हमने इंटीजर लिया, वेरिएबल लिया, और वो कहाँ तक चला, वो लेंथ एस डॉट लेंथ तक, यानी जितनी भी लेंथ है इसकी पूरा चलेगा उस लेंथ तक। ओके, अब if I modulus two equal equal to zero, अब ध्यान से देखना, ये इंडेक्स की बात हो रही है, ये ऐसे मत सोचना कि तुम थ्री को टू से डिवाइड कर रहे हो, ये जो थ्री है इसको नहीं, नहीं, ये इंडेक्स की बात हो रही है। ये बताना चाह रहा है कि वो इवन इंडेक्स पे ही बात हो रही है। अब तुम देखो थ्री जो है वो कौन से इंडेक्स पे, जीरो पे है, फिर टू किस पे, वन पे है। इंडेक्स पता है ना तुम्हें क्या होता है एरे का, यहाँ पे कितने इंडेक्सेस है, zero one two three four, चार है ना, और हमेशा इवन इंडेक्सेस पे कोई ना कोई नंबर लिखा हुआ है। तो यहाँ पे I modulus two equal equal to zero कहना चाह रहा है कि अगर हमारा इंडेक्स जो है वो इवन है, क्योंकि इवन इंडेक्स पे क्या है, नंबर्स हैं। अब मैंने पाइथन में क्या करा था, प्लस नहीं होना चाहिए वो करके कंडीशन डाली थी, तुम वैसे भी डाल सकते हो कोई बात नहीं, मगर यहाँ पे क्या है, ये तरीका भी सही है कि अगर हम इवन इंडाइसिस पे हैं तो हम क्या करेंगे, पुश बैक कर देंगे किसमें, वेक्टर इंट में। वी जो बनाया था मैंने वेक्टर इंट वी, देख रहे हो कितना छोटा सा बन गया यहाँ पे, वरना मेरे को वेक्टर इंट लिखना पड़ता, उसमें पुश बैक को भी मैंने पी भी कर दिया है ना। तो उसमें क्या करेंगे हम, एस आई माइनस जीरो। अब जीरो जो है वो नॉर्मल जीरो नहीं है, एक स्ट्रिंग फॉर्म में है, तो हो क्या रहा है कि एक्चुअल में एस्काई कोड आएगा। एक्चुअल में मतलब तुम ऐसे समझ लो, एस आई जो है वो, एस आई जो है वो एक इंटीजर तो है, मतलब थ्री तो देखो पहले थ्री आएगा, मगर वो थ्री किसमें आएगा, डबल सिंगल कोट में आएगा। तो single quote three minus single quote zero जो होगा वो क्या होगा, वैल्यू होगी, इंटीजर वैल्यू। तुम कुछ ऐसा समझो कि इन इन सिंगल कोट्स का भी क्या होता है, कोई ना कोई एस्काई वैल्यू होता होगा, मगर तुम जब बेस में से मान लो इसकी एस्काई वैल्यू है हंड्रेड है ना, और एस आई जो है वो थ्री निकला, तो इसकी होगी हंड्रेड थ्री है ना। तो हंड्रेड थ्री में से हंड्रेड थ्री में से हंड्रेड गया तो थ्री तो बचा। तो यानी हम अल्टीमेटली क्या कर रहे हैं, जो मैं लिस्ट के अंदर स्ट्रिंग डाल रहा था ना, यहाँ पे लिस्ट के अंदर मैं इंटीजर वैल्यू डाल रहा हूँ। या हम ऐसे यहाँ पे ब्रैकेट में लिख भी सकते हैं इंट, इंट वैल्यू, ठीक है, मतलब टाइप कास्ट भी कर सकते हैं, वो तरीका भी है, मगर ये ऑटोमेटिकली ही टाइप कास्ट हो रहा है तो हमें अलग से डिफाइन करने की ज़रूरत नहीं है। मैं कहना चाह रहा हूँ कि ये जो single quote three minus single quote zero होगा वो थ्री ही रिटर्न करेगा और वो इंटीजर वैल्यू रिटर्न करेगा, ठीक है। फिर हम सॉर्ट कर देंगे V begin minus V end, या सॉरी माइनस कह रहा हूँ कॉमा वी एंड, ये तरीका होता है सॉर्टिंग का इन सी प्लस प्लस, ठीक है। फिर हमने क्या करा, सॉर्ट हो गया एक बार। अब सॉर्ट होने के बाद क्या करना था, यानी वन पहले आ गया, टू बाद में आया, थ्री आया। अभी ये किसके अंदर है, वेक्टर इंटर एक एरे के अंदर है। अब अब हम क्या करेंगे, लूप चलाएंगे for I comma V dot size. एक नई चीज़ सीखने को मिली तुम्हें, सॉरी अगर मैं तुम्हें बोर कर रहा हूँ तो यार, ठीक है। नई चीज़ क्या सीखने को मिली कि एस जो था वो स्ट्रिंग था, स्ट्रिंग की क्या होती है, लेंथ होती है।
और वी आई जो था वो वेक्टर था, वेक्टर का क्या होता है, साइज होता है। बात समझ में आ रही है? सिंटेक्स ध्यान से देखना, चीज़ें हम सीखते रहते हैं, सीखते रहते हैं, जितने क्वेश्चन करेंगे कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं, ठीक है। अभी तुम्हारे दिमाग में आ रहा है कि पुशबैक क्या करता है तो सर्च करो, ठीक है। वैसे तो समझ में आ ही रहा होगा मगर तुम और सर्च करो, ठीक है। और यहाँ पे हमने क्या करा, साइज, किसका साइज, वेक्टर, वेक्टर का साइज। तो ये जितना भी वेक्टर का साइज होगा वो प्रॉपर चलेगा और हम हर एक वेक्टर को ले रहे हैं। बात समझ में आई? हाँ, फॉर लूप चलाया, आउटपुट क्या करा हमने, हर एक वैल्यू को आउटपुट करा। और ये क्या है, वैल्यू सॉर्टेड वैल्यू है, यानी वी आई अभी हमें फिलहाल क्या दिखा रहा होगा, वन दिखा रहा होगा। तो हमारा आउटपुट हो चुका है वन। अब ये पता लगाएगा कि क्या पीछे प्लस आना चाहिए कि नहीं। जैसे मैंने पाइथन में क्या करा था, मैंने सब में ही प्लस लगा दिया था और लास्ट में भी प्लस आ रहा था, मगर मैंने उसको लिया नहीं था। मगर ये जो करेगा, हम ऐसे भी कर सकते हैं कि अगर I not equal to V dot size minus one, तो तुम्हें एक बात तो समझ में आ गई कि जब भी लूप चलता है यहाँ पे तो यहाँ इक्वल टू तो आता नहीं है, है ना, यानी छोटा ही होना चाहिए। तो वी डॉट साइज जितना भी साइज है उसमें से एक कम कर दो, यानी अगर वो लास्ट नंबर लास्ट डिजिट नहीं पहुंच रहा है, मतलब जैसे वन आया है ना, नहीं पहुंच रहा है तो आउटपुट कर दो। तो अभी तक तो नहीं पहुंचा लास्ट में, है ना, तो प्लस कर दिया। फिर फिर से सी आउट, क्योंकि फॉर का लूप है तो चलता रहेगा ये, है ना, जब तक साइज खत्म नहीं हो जाता। फिर टू कर दिया, अब नहीं पहुंचा लास्ट में तो प्लस लगा दो। फिर थ्री आ गया यहाँ से, नहीं पहुंचा लास्ट में, पहुंच गया भाई पहुंच गया, ऐसे बोलेगा ये। इफ क्या बोलेगा, भाई मैं लास्ट में ही हूँ, तुम अब मत लगाना, तो वो नहीं लगाएगा, रिटर्न जीरो हो जाएगा, यानी हमारा फाइनल आंसर यही आ जाएगा। बात समझ में आई? ठीक है, लिंक दे दूंगा मैं इस कोड का, कोड के लिंक मिलते रहेंगे तुम्हें, मतलब वही है, मैं अपडेट करता रहूँगा। आई बात समझ में? मैंने टाइम लेके समझाया इसको कि इसमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट हैं, किस तरह से टेम्पलेट क्रिएट करना है, ऐसे लेके बहुत कुछ। देखिए हमने कितने प्रॉब्लम कर लिए, one two three four five, wait wait one two three four five, hmm fifth पे आ जाते हैं, वर्ड Capitalization. अच्छा मैंने बॉय गर्ल अभी करा नहीं है, मैं सोचा पहले पांच कर लेता हूँ वरना भूल जाऊंगा, है ना, तो जिससे कि समझा दूंगा एक बार अच्छे से, क्योंकि क्वेश्चन दिमाग में रहते हैं। थोड़ा वेट करना भाई।
हम्म, वर्ड Capitalization. तो यहाँ पे देखो क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन बड़ा अजीब सा लगा मेरे को। मतलब जैसे मैं बोल रहा था ना तुम्हें कि हम क्या करते हैं, टू लोअर कर देते हैं। टू लोअर मतलब अगर कैपिटल लेटर है तो वो स्मॉल हो जाएगा, मतलब अगर अपर केस में है तो वो स्मॉल लोअर केस में हो जाएगा। मगर यहाँ पे सिर्फ पहले लेटर को करना है लोअर केस। कितना इंटरेस्टिंग बात है, बाकियों को छेड़ना तक नहीं है। तो हमारे दिमाग में, हमारे दिमाग में पहली चीज़ क्या आएगी कि भाई पाइथन में क्या करो, ये स्ट्रिंग को, इसको पहले को अलग ले लो और बाकी सब स्ट्रिंग को बाद में अटैच कर लेना। हाँ एग्जैक्टली, सी प्लस प्लस में भी यही बात आएगी दिमाग में, है ना। तो यहाँ पे वर्ड Capitalization को मैंने दो भागों में करा है। पहला तरीका ये वाला, ये तरीका मेरे को फेवरेट लगा, मतलब मैंने जो नई चीज़ सीखी वो एक्चुअल में इम्प्लीमेंट करी। ये सोच लो, देख रहे हो कि हमें जो है सी प्लस प्लस का कुछ नहीं आता है और हम धीरे धीरे ये इतना, ये मेरे को कॉम्प्लेक्स दिख रहा है, पता नहीं तुम्हें दिख रहा है कि नहीं, मगर ये कॉम्प्लेक्स दिख रहा है मेरे को क्योंकि मैंने नई चीज़ इम्प्लीमेंट करी है। ठीक है, तो ये चीज़ को समझाने से पहले मैं तुम्हें बता देता हूँ कि एक्चुअली जो पाइथन के फ़ैन है उनको बता दूँ यार ये रहा पाइथन का कोड, कि हम क्या करेंगे, इनपुट डाल देंगे। देख रहे हो छोटा सा प्रॉब्लम था ये, मैं चाहता तो ये लिख के खिसक जाता कि भाई हमने इनपुट ले लिया, प्रिंट कर देंगे, पहले को हम अपर कर देंगे, यानी पहला लेटर कैपिटल और बाकी वन से लेके एंड तक एज इट इज डाल दो। ये लो हमारा हो गया कोड दो लाइन में। बात समझ में आ रही है? मतलब दो लाइन करो एक लाइन करो, मगर उस कोड से सीखने को क्या क्या मिला जितने, क्योंकि हम इजी से इसलिए सीख रहा हूँ मैं क्योंकि अगर हार्ड क्वेश्चन में अगर हम फंस जाएंगे तो फ्रस्ट्रेशन हो जाएगी कि या इस क्वेश्चन से दूर भागो आप। मगर ये क्वेश्चन तो बहुत सिंपल दिखने में था, है ना। या हम सी प्लस प्लस से देखें तो सी प्लस प्लस का भी यही चक्कर है कि using name space S T D मैंने बताई दी है। इसके अंदर मैंने क्या करा, स्ट्रिंग ले ली एस और उसको कर दिया इनपुट, ठीक है। उसमें पहला जो था उसको टू अपर कर दिया। अभी मैंने तुम्हें टू अपर करके दिखाया था ना इससे पहले के क्वेश्चन में, इससे पहले के पहले वाले क्वेश्चन में, तो हम पहले वाले को क्या कर देंगे, टू अपर कर देंगे, बाकी को हम एज इट इज आउटपुट कर देंगे, सिंपल। ओके, तो ये क्वेश्चन में कुछ कुछ खतरनाक नहीं था, मगर हम कर सकते हैं क्रिएट खतरनाक। तो मेरी बात सुनो, जो ये समझना चाहता है, आई थिंक ये लास्ट क्वेश्चन होगा हमारा, चेक कर लेता हूँ, वन टू थ्री फोर फाइव, हाँ लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। तो जिसको आ गया वो तो स्किप हो गया तुम्हारी वीडियो, मगर जिसको ये वाला देखना है तो देख लो, ये ये चीज़ मैंने भी नहीं सीखी है, ठीक है। तो मैं देख रहा था कि ये स्ट्रिंग स्ट्रीम होता क्या है, क्योंकि देख रहे हो हम हमेशा सी इन सी आउट करते हैं, मगर अचानक से ये क्या हो गया, I S S I S S कहाँ चले गए, ठीक है। ये तो जस्ट नाम लिखा है मैंने। मैंने क्या करा, स्ट्रिंग एस ली, आर आर ऐसे ही ले लिया, ठीक है, आर जो है आगे काम आएगा।
ठीक है। तो हमने स्ट्रिंग एस ली और उसको इनपुट करवा दिया। नॉर्मल सी स्ट्रिंग थी ऐसे एप्पल वाली, ठीक है। मैं यही सब एक्सपेरिमेंट करके देख रहा था। अब स्ट्रिंग स्ट्रीम I S S में एस डाल दिया। समझो ध्यान से कि हमारे पास एक स्ट्रिंग की स्ट्रीम बन गई, मतलब हमारे पास एक स्ट्रिंग मिल गई हमें, ऐसा समझ लो, जो I S S के अंदर चले गई है, है ना। एक कैर ए ले लिया मैंने, कैर ए, कैरेक्टर ए, उसको मैंने I S S में डाल दिया। यानी I S S जो है वो डाल दिया नहीं है, सॉरी एग्जैक्टली जब भी तुम्हारे दिमाग में आता है सी इन मतलब होता है कि हम एस को इनपुट ले रहे हैं, तो हमारे दिमाग में आता है कि इस एस की सारी वैल्यू कंप्यूटर के अंदर चले गए, ठीक है। बेसिक अगर मैं लेमैन लैंग्वेज में बताऊं, मगर यहाँ कुछ उल्टा है। यहाँ इसका मतलब ये है कि पहला जो लेटर था ना वो ए को डिफाइन हो गया है, क्योंकि तुम्हें पता है कैरेक्टर है तो कैरेक्टर स्ट्रिंग तो ले नहीं पाएगा, मगर वो पहला कैरेक्टर पकड़ लेगा। तो एग्जैक्टली इसने यही करा है, क्योंकि हमें पता है I S S यानी स्ट्रिंग की स्ट्रीम थी जिसमें हमने पूरा स्ट्रिंग डाल दिया, एग्जैक्टली एप्पल डाल दिया, ये एप्पल डाल दिया। मगर ये क्या डिफाइन करता है कि हम ए के अंदर जो डाल रहे हैं वो कैपिटल ए है, ठीक है। कैरेक्टर नाम का ए लिया हमने, वो हमारी स्ट्रिंग का पहला लेटर हमने ए को दे दिया। I S S ये बताता है। ओके, अब क्या कह रहे हैं हम, पहले लेटर को क्या करेंगे कि एक्चुअली मैं ना, ये दिमाग मैंने कहाँ लगाया, ये मैंने सीखा ए, उस वाले क्वेश्चन में जहाँ पे आ, वो करना था, टू लोअर करना था। तो मैंने एक चीज़ सीखी, बढ़िया चीज़ सीखी कि कैपिटल ए और स्मॉल ए जो है उनकी एस्काई वैल्यू को अगर डिफरेंस करोगे ना तो थर्टी टू आता है। कैपिटल ए शायद नाइन्टी से, फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स या कुछ ऐसे ही होता है, फिफ्टी जो भी है, और स्मॉल ए जो होता है नाइन्टी सेवन के अराउंड होता है। तो उन दोनों को सब्ट्रैक्ट करोगे तो थर्टी टू आता है। यानी हम किसी भी किसी भी एस्काई वैल्यू में अगर तुम थर्टी टू जोड़ सकते हो तो वो स्मॉल लेटर हो जाती है। और जोड़ना यानी और, प्लस यानी और होता है, ये हम सीख रखे हैं। और अगर हमें उसको कैपिटल लेटर बनाना है तो एंड करना पड़ेगा। चक्कर समझो, चक्कर समझो, बड़ा अच्छा केस है यार ये। मैंने असल में क्या करा था, आ, पहले तो मैंने इसको पढ़ लिया था, ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल कि हम जब भी किसी भी नम, नंबर को थर्टी टू के साथ और करते हैं ठीक है, bitwise और करते हैं तो उसका आंसर आता है। मैंने असल में चलो लिंक्डइन पे डाल रखा है, ये पोस्ट का लिंक दे दूंगा, ठीक है, बड़ा अच्छे से समझा रखा है मैंने उसमें, क्योंकि जब मैं समझ जब मैं समझता हूँ तो उस समय बहुत सारी चीज़ें क्लियर रहती हैं। अब यहाँ पे मैं तुम्हें सिर्फ स्क्रीन के थ्रू एक एरो के थ्रू समझाऊंगा तो क्या पता तुम बोर हो रहे हो या तुम इमेजिन ना कर पा रहे हो वीडियो लंबी होने की वजह से। जो भी केस है, तुम इतना सा ध्यान रखो कि जब भी किसी नंबर का हम bitwise और करते हैं थर्टी टू के साथ, तो और क्या करता है कि थर्टी टू मतलब अगर तुम ज़ीरो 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 वाले फॉर्म में देखो, बाइनरी फॉर्म में देखो, तो थर्टी टू यानी फिफ्थ या सिक्स्थ पोजीशन पे, सिक्स्थ पोजीशन पे वन दिखता है और बाकी सारी जगह ज़ीरो दिखता है। तो तुम्हें पता है किसी भी आ, किसी भी बाइनरी में अगर और हो जाता है और एक जो है एक साइड में वन है तो डेफिनेटली आंसर वन ही आएगा, है ना, क्योंकि ज़ीरो ज़ीरो और वन भी वन होता है, वन और वन भी वन होता है, है ना। तो कोई यहाँ बाइनरी में तो दो ही डिजिट होते हैं, ज़ीरो और वन, तो यहाँ कुछ भी हो अगर और करेंगे तो हमेशा वन आएगा। तो उसकी वजह से क्या हो रही थी, वो लोअर केस हो जा रहा था। मगर मैंने यहाँ पे देखो, मैं टू लोअर टू अपर कर सकता था, बात खत्म हो जाती, मगर मैंने ये इस यूज़ करा क्योंकि इसको समझो कितना इंटरेस्टिंग चीज़ है ये, ठीक है। टिल्ट मतलब थर्टी टू जो है उसकी नेगेटिव वैल्यू, यानी थर्टी टू पे ज़ीरो रखो, सारी जगह वन रख दो, समझो कितना इंटरेस्टिंग है। अब एंड में क्या होता है कि किसी को भी ज़ीरो के साथ एंड करो हमेशा ज़ीरो आएगा, तो यानी थर्टी टू पोजीशन पे कुछ भी हो आंसर ज़ीरो आने वाला है। इसका मतलब अगर वो कैपिट अगर वो कैपिटल लेटर होगा तो डेफिनेटली ज़ीरो होगा थर्टी टू पोजीशन पे, कोई कहने वाली बात नहीं है, है ना। इमेजिन कर पा रहे हो, ठीक है। सॉरी अगर मेरे को लिख के बता, मेरे को तुम सजेस्ट करना समझ में आ पा रहा है कि नहीं, ठीक है, वरना मैं नोटबुक लेके, क्योंकि अभी कुछ सेटअप वगैरह तो है नहीं, तो कैमरा हिलेगा या लाइटिंग सही नहीं आएगी, तो इस वजह से मैं स्क्रीन पे ही बता रहा हूँ, ठीक है। इमेजिन करो कि थर्टी टू पोजीशन पे ज़ीरो आ गया, क्योंकि नेगेटिव ये जो है इसका मतलब है कि उसकी आ, उल्टी वैल्यूज, यानी जहाँ थर्टी टू पहले पे थर्टी टू पोजीशन यानी सिक्स पोजीशन पे वन आना चाहिए था बाइनरी कोड में, है ना, मगर यहाँ माइनस की वजह से क्या हुआ, सिक्स पोजीशन पे ज़ीरो आ गया। I am not sure कि सिक्स्थ है या फिफ्थ है, मगर सिक्स लग रही है मेरे को, ठीक है। तो सिक्स पोजीशन पे ज़ीरो आ गया, बाकी सारी जगह वन आ गया, और वन को किसी से भी एंड करते हैं वन ही आता है, सॉरी गलत गलत बोल दिया, वन को किसी से भी एंड करते हैं वही आता है जो होता है, तो उसमें तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। मगर एक्चुअली जो पोजीशन थर्टी टू है वो हंड्रेड परसेंट ज़ीरो होने वाली है, क्योंकि ज़ीरो को किसी से भी एंड करते हैं ज़ीरो ही आता है। तो यानी वो अगर स्मॉल लेटर निकला, जैसे नाइन्टी सेवन है ए की वैल्यू, तो थर्टी टू बिट में अगर बाइनरी देखोगे तो थर्टी टू बिट पे कुछ ना कुछ होने वाला था, यानी मान लेते हैं थर्टी टू बिट पे वन होने वाला था, मगर ये ज़ीरो कर देगा उसको, और बचेगा हमारा क्या, कैपिटल ए, है ना। तो पहले डिजिट जो है वो कैपिटल रह गई और सी आउट कर देंगे हम कैपिटल ए, यानी कैपिटल ए पहले आउटपुट हो जा रहा है। अगर तुम इसके बाद अगर तुम एंडल दे देते तो वो नेक्स्ट लाइन में आता, मगर हम गेट लाइन दे रहे हैं, है ना, गेट लाइन दे दो, Get line I S S comma R, ठीक है। तुम यहाँ से हम क्या कर रहे हैं, तुम गेट लाइन लिख दो कोई बात नहीं, या तुम ऐसे ही ऐसी चीज लिख दो और आर कर दो, क्योंकि आर जो है वो हमारी एक स्ट्रिंग है तो वो पूरी स्ट्रिंग लेने को तैयार है। और एक्चुअल में बोलूं तो आर जो है वो एक सब स्ट्रिंग हो जाएगी, ठीक है, समझ में आया, क्योंकि ए तो हम दे चुके हैं, ए दे चुके, आर बचा, आर यानी रिमेनिंग। अब याद आया मेरे को आर मैंने क्यों लिया था, इसलिए कहते हैं कि जब भी कोड करो एक अच्छे से वेरिएबल्स का नाम रखना चाहिए। आर मतलब रिमेनिंग था, ठीक है, मैं सोचा रिवर्स के लिए किसके लिए, ठीक है। तो रिमेनिंग बची वो हम क्या करेंगे, गेट लाइन ले लो, तुम्हारी मर्जी है, ये तुम सी में ज़्यादा यूज़ करते हैं हम इसको। अगर तुम आई एस एस आर कर दिया यानी ऐसा ही एरो देके आर करके देखना है ना, टेस्ट करके देखना। कर लूँ क्या, टाइम तो मैंने तुम्हारा वेस्ट कर ही दिया है बहुत ज़्यादा, सॉरी अगर तुम वेस्ट हुआ है तो, ठीक है, कुछ सीखने को मिला है तो बहुत बढ़िया बात है। रन करते हैं इसको, ठीक है। एग्जैक्टली आंसर जो आ रहा है वो कंडीशन के हिसाब से आ रहा है। अगर मैं कंफ्यूज ना करना चाहूँ ए छोटा लिख दूँ, क्योंकि क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ए बड़ा होना चाहिए, तो एप्पल का ए बड़ा आएगा डेफिनेटली। अब यहाँ पे मैं एक बार ट्राई कर लेता हूँ कि बहुत इंटरेस्टिंग सा कॉन्सेप्ट लगा मेरे को, क्योंकि हम हमेशा सोचते हैं कि इस साइड एरो है यानी वो कहीं ना कहीं कंप्यूटर के अंदर जा रहा होगा, मगर उल्टा हो रहा है यहाँ। इस साइड एरो मतलब वो इस साइड वाली वैल्यू में जा रहा है। चेक करते हैं, काश चल जाए, होप चल जाए भाई। हाँ डेफिनेटली यस, ठीक है। तो गेट लाइन की जरूरत नहीं, बस मैं तुम्हें इसलिए बोल रहा था कि कहीं मैं बोल बोल के निकल जाऊँ, तुम करके देखो तो ना हो। तो हमने क्या करा यहाँ पे, जब हमने कैरेक्टर ए लिया था तो सिर्फ पहला कैरेक्टर कैरेक्टर जाएगा, है ना। जब हमने आई एस एस में आर डाला तो जो रिमेनिंग थे ना वो सारे के सारे चले गए। अब समझ में आ रही है स्ट्रिंग स्ट्रीम का मतलब कितना इंपॉर्टेंट है ये सी प्लस प्लस में एकदम। हाँ, तुम्हारे दिमाग, हमारे दिमाग में हमेशा फॉर लूप चलता है जब भी कोई स्ट्रिंग की बात करते हैं, एरे की बात करते हैं, मगर ये चीज़ हमारे फॉर लूप वाले दिमाग को बदल देगी, है ना। बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है ये, मेरे को पता नहीं क्यों लग रही है, तुम बताना तुम्हें लग रही है कि नहीं, मगर क्रेजी चीज़ है भाई ये। हम स्ट्रिंग को ही ले रहे हैं, मतलब पाइथन का काम हो रहा है यहाँ पे एक तरह से देखा जाए। और ये कंफ्यूज कर, कंफ्यूज मत होना भाइयों, मैं ये चीज़ इसलिए करी क्योंकि तुम्हें समझाने के लिए, ठीक है। टू ऊपर करके देख लेते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, तुम ऐसे भी लिख सकते हो, तुम्हें समझ में नहीं आया कोई बात नहीं, तुम्हें टू अपर पता है एग्जैक्टली वही आंसर आ रहा है। मैं इवन इसको भी सबमिट कर सकता हूँ, करके दिखाऊँ क्या, करके दिखा देते हैं, कंट्रोल सी कॉपी, इस तरह से तुम रन करके देखना कस्टम टेस्ट पे, वरना तुम अपने आईडी वगैरह वी एस कोड पे बना के देख लो। मुझे मौका मिलेगा तो मतलब ऐसा होगा कि सच में दिक्कत आ रही है तब मैं कर लूँगा ऐसा, ठीक है। तो यहाँ पे डाल दो, अब इसको करना है सबमिट।
जैसे सबमिट करा, रन हो रहा है वर्डिक्ट, और नीचे तो लिखा हुआ आ गया एक्सेप्टेड, मगर यहाँ पे थोड़ा टाइम लगता है। देखो एक्सेप्टेड लिखा हुआ आ गया और तुम देख सकते हो कि मैंने वर्ड Capitalization 3 बार कर दिया है तुम्हारे लिए, ठीक है। तो आज 17 सितंबर है और होप हम ऐसे ही करते रहेंगे, सीखते रहेंगे चीज़ों को। कम चीज़ों से जितना ज़्यादा निकाल दोगे, क्योंकि क्वेश्चन बहुत सारे हैं, है ना। ऐसा हो सकता है कि हम सारे क्वेश्चन कर भी दें मगर हमें कुछ काम ना आए, और या हम ऐसे करें कि गिनती के हमने 10 क्वेश्चन ही करे हैं मगर सीखा इतना है कि अब हम आ, कोई भी स्ट्रिंग जैसी चीज़ों को, या देख लो प्रॉब्लम सेट में अगर देखें तो हम क्या क्या सीख गए, ब्रूट फोर्स कैसे करना है, ग्रीडी और मैथ इम्प्लीमेंटेशन कैसे, Strings के साथ कैसे खेलना है, सॉर्ट कैसे करना है, ठीक है। तो ये चीज़ें हम सीख रहे हैं धीरे धीरे। मैं आगे और क्वेश्चन करता हूँ और तुम बताना, तुम भी करना, ठीक है। और अब जैसे तुमने ये वीडियो देख ली है तो आ, मैं होप करता हूँ कि तुम जाओ इस पे कोडफोर्सेस पे अपने अकाउंट से और इन क्वेश्चंस को सॉल्व खुद से करने की कोशिश करो। अब तुमने समझ लिया है ना कॉन्सेप्ट, और जहाँ सिंटेक्स समझना आए वहाँ पे आके वीडियो देखो। अब मैं पता क्या करता हूँ, मैं नोटपैड पे करता हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि जैसे मैं फॉर का लूप लिखता हूँ ना, तो हमारी आदत होती है फॉर का लूप लिखा फिर यहाँ पे एक ब्रैकेट दिया दूसरा खुद आ जाता है, नहीं दूसरा हमें खुद डालना पड़ेगा। यहाँ एक करली ब्रेसेस दिया नीचे आ जाता है, मगर हमें यहाँ खुद डालना पड़ेगा। तो आईडी नहीं होती है तो हमें हमारा हाथ सही जगह रहता है। मतलब जब भी इंटरव्यू में पूछा जाएगा तो हम वर्ड फाइल पे बता रहे होंगे तो एग्जैक्ट कोड लिख रहे होंगे आप, ऐसा नहीं होगा कि सिंटैक्स एरर हो जाए। तो यहाँ पे आदत डालने की कोशिश करेंगे। ओके, तो ये था तगड़ा कॉन्सेप्ट। कुछ नया सीखा हो या कोई सजेशन हो, फीडबैक हो, डेफिनेटली मुझे बताओ। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।